जी असलाम अलेकूम आज हम बात करेंगे इंटर बैंक मार्केट्स इंटर बैंक मार्केट्स क्या होती हैं और यह किस सरा से इनकी ट्राजेक्शन्स आपस में चल रही होती हैं इनका ब्रीफ इंफोर्मिशन इंटर बैंक मार्केट्स सिंप्ली कहा जाता है जो बैंक्स बड़े-बड़े बैंक्स आपस में जो ट्रेड कर रहे होते हैं इनको असान अलफाज में एक लाइन में बात करूं तो इंटर बैंक मार्केट्स कहा जाता है जो बड़े-बड़े ब कि फर्स करो के यूके की एक कंपनी को USA से अपनी प्रोडेक्शन के लिए कुस्स मेटिरियल मंगवाना है USA की कंपनी पेमेंट जो है वो डॉलर्स में ही रिक्वायर करती है इस वजा से यूके की कंपनी को अपने सेंटर बैंक के पास जाना होगा या किसी भी बैंक के पास जाना होगा पॉंड्स को यूसडी में करने के लिए इस तरह से एक तरफ से इंटरमेंक मार्केट में इंवाल्मेंट हो जाती है और इसके साथ साथ लेट से इसी वक्त अगर USA की किसी कंपनी को UK से कुछ चीज परचेस करना होती है तो अगर वो UK की कंपनी से चीज परचेस करना जा रही है तो इसका मतलब है कि UK की कंपनी पॉंड्स के अंदर पेमेंट की रिक्वार्मेंट करेगी तो इसी वजह से USA की कंपनी अपने कंट्री के किसी भी बैंक के पास जाएगी और और डॉलर्स को पॉंड्स में कंवर्ड करवाएगी इस तरह से USA का बैंक भी इन्वाल्व हो जाता है अब इस सारे प्रॉसेस के अंदर आप देखो दूनों कंट्री के बैंक इन्वाल्व हो गए इस तरीके से यह आपस में ही ट्रांजेक्शन कर लेते हैं और एक बहुत ही आसान सी मिसाल समझा दूँ जैसे हम फंड ट्रांसफर कर रहे होते हैं किसी और कंट्री के अंदर जैसे हम फंड ट्रांसफर करते हैं यहां आप यही मिसल ठीक है कि जैसे आप किसी भी कंपनी में आप किसी भी कंपनी में आप डॉलर्स की ट्रंडेशन करते हो यहां आप किसी भी का म expressions के अंदर ट्राशन करते हो तो उसके बैकен्ड के उपर जो प्रॉसेश तल रहा होता है न उसे कहते हैं Interbank Markets और बिल्कुल सेम इसी नज़रिये के तहट Forex Market के बैक एंड के उपर Interbanks involved होते हैं हम जो भी trade लगा रहे होते हैं जो भी transactions चल रही होती हैं हम खाख वाइदा बना रहे हैं या लॉस कर रहे हैं हमारा जो मुकाबला रहता है हमारी trade के दूसरी तरफ Interbanks मुझूद रहते हैं I hope आज की इस वीडियो में आपको कुछ अच्छा और नया सीखते को मिला होगा बखते हैं नेक्स वीडियो में बखते हैं